Hi twelfthies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज की इस वीडियो में हम अपने partnership fundamental, partnership fundamental आप सबको चैप्टर पता है ना, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और काफ़ी वेटेज रखता है गाइस, उसके MCQs देखेंगे जो कि एग्जाम्स में आ सकते हैं, जिस तरीके के क्वेश्चन हमारे MCQs में आ सकते हैं, तो आज वही हम देखेंगे। इसके अलावा हम ये भी सीखेंगे गाइस कि उस क्वेश्चन को किस तरीके से हम जल्दी कम समय में सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि काफ़ी सारे मेरे स्टूडेंट्स में मैंने ऑब्जर्व किया कि टाइम आखिर लग रहा है तो क्यों लग रहा है, तो आज हम उस कमी को भी दूर करेंगे। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन जो है गाइस इसमें डेफिशिएंसी वाला है, यानी कि आपको तीन पार्टनर्स दिए होंगे, चार पार्टनर्स दिए होंगे और उसमें किसी एक पार्टनर ने गारंटी ले रखी होगी कि भाई मुझे तो इतना प्रॉफिट चाहिए चाहिए और उसकी डेफिशिएंसी निकालनी होगी। तो बहुत आसान है, देखो ए बी सी तीन पार्टनर्स है गाइस, फाइव थ्री टू रेशो है। As per the partnership agreement C is guaranteed for a minimum profit of fifty thousand. C को पचास हजार तो मिनिमम मिलने हैं। Net profit for the year ended is two lakh. Net profit हमें कितना हो रहा है, दो लाख हो रहा है। अब हमें यहाँ पे फाइंड आउट करनी है डेफिशिएंसी। आपको चार ऑप्शन वो न जाने कौन से भी दे सकते हैं, आपको डेफिशिएंसी निकालनी है। तो सिंपल सा आपको क्या करना है, सी का ही अमाउंट निकालना है। आपको बाकी सारे पार्टनर से कोई लेना देना नहीं है, आप सिर्फ सी का सॉल्व करोगे कि दो लाख में सी का शेयर होगा पाँच तीन आठ और दो दस, तो टू बाई टेन। अगर हम इसको सॉल्व करें तो ये बनेगा चालीस हज़ार रुपये, जबकि उसने गारंटी कितने के लिए कि मुझे तो पचास हज़ार मिलने चाहिए। तो इस केस में जो डेफिशिएंसी होगी वो होगी टेन थाउजेंड की। ठीक है, सो जो ऑप्शन होगा टेन थाउजेंड वाला वो क्लिक हो जाएगा। सेकेंड क्वेश्चन जो है गाइस वो है ए और बी का। ए और बी दो पार्टनर्स हैं, उनके रेशियो गिवन है। अब ये है गाइस काफी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट जिसमें आपको इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग की कैलकुलेशन भी आ सकती है, ड्राइंग का अमाउंट निकालना भी आ सकता है। आपको बस क्या करना है, वो जो मैंने आप लोगों को एक टेबल बता रखी है वो टेबल बस आप लोगों को ध्यान होनी चाहिए। अगर ये टेबल जिस तरीके से बनती है अगर आपको वो याद है तो आप इसे बहुत आसानी से कर सकते हो। ठीक है, आप देखो सबसे पहले क्वेश्चन पढ़ते हैं। ए विड्रॉ करता है four thousand in the beginning of every month for six months. अक्सर बच्चे या स्टूडेंट्स इस चीज़ में गलती करते हैं कि सिक्स मंथ को भूलने, भूल जाते हैं या ध्यान नहीं देते और चार हज़ार को सीधा बारह से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो गाइज नहीं, उसने ये चार हज़ार रुपये बिगनिंग में निकाले बट छः महीने के लिए। तो यहाँ पर जो मल्टीप्लिकेशन होगा वो सिक्स मंथ से होगा, यानी कि छः से, तो ट्वेंटी फोर थाउजेंड। अब आ गया फाइव परसेंट पर एनम हमारा इंटरेस्ट है, तो फाइव अपॉन में हंड्रेड। अब आती है बात मंथ्स की, तो भाई सिक्स मंथ्स वाला पार्ट है तो आपको थर्ड कॉलम में आना पड़ेगा। इसमें बिगनिंग है तो थ्री पॉइंट फाइव हो जाएगा, एंड होता तो पॉइंट फाइव लेस हो जाता। अब बिगनिंग है तो हम यहाँ से थ्री पॉइंट फाइव उठा लेंगे डिवाइडेड बाय ट्वेल्व। ठीक है, अब इसे सॉल्व कर देंगे यहाँ से ज़ीरो हटेगी, इससे गई बारह दूनी चौबीस, टू फाइव ज़ा टेन, और ये आ गया आंसर आपका थ्री फिफ्टी। तो इस तरीके से आपको सॉल्व करना है। कई क्वेश्चन ऐसे होंगे गाइस जहाँ पे ये थ्री फिफ्टी आपको गिवन होगा और आपको ये चौबीस हज़ार वाला अमाउंट या ये फोर थाउजेंड जो है ये निकालना होगा, ठीक है। तो आपको वैल्यू को पुट करना होगा और इसको एज अ एक्स लेट करके आपको इसे सॉल्व करना होगा, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर जो थर्ड है जिसमें काफ़ी सारी आ, काफ़ी सारी कंफ्यूजन रहती है, तो उसे आज मैं दूर करूंगी गाइस। देखो वो है हमारे पास्ट एडजस्टमेंट का कि हमारे पास्ट एडजस्टमेंट में जो गलतियां हो जाती है उसे कैसे ठीक करें। तो ये वाला जो कंसेप्ट है ना, इसमें काफ़ी सारी कंफ्यूजन है, तो उसे भी दूर करेंगे। लाइक पहले क्वेश्चन पढ़ते हैं। ए और बी दो पार्टनर्स हैं, two is to three ratio है। कैपिटल ए की है साठ हज़ार एंड बी की है अस्सी हज़ार। ए की कितनी है? साठ हज़ार और बी की कितनी है? अस्सी हज़ार, ठीक है। आगे वो क्या कहते हैं कि इंटरेस्ट ऑन कैपिटल जो है वो कैलकुलेट करा हमने टेन परसेंट से इंस्टेड ऑफ ट्वेल्व परसेंट, यानी कि हमने दे दिया टेन परसेंट से दोनों को, जबकि हमें कितना देना चाहिए था ट्वेल्व परसेंट। तो ये है हमारा करेक्ट, ठीक है। अब आगे वो आपसे पूछेंगे कि ए का भी पूछ सकते हैं या बी का, कि हम उन्हें कितना अमाउंट डेबिट करेंगे या क्रेडिट करेंगे, या दोनों का भी आ सकता है या किसी एक सिंगल पार्टनर का भी आ सकता है। तो अब ऐसे केस में क्या करना है, पहले तो कंसेप्ट ये देखो कि आपको पार्टनर को डेबिट करना है या क्रेडिट। तो गाइस देखो, आपने दिया टेन परसेंट जबकि उनका हक था ट्वेल्व, तो आपने पार्टनर्स को और देना है। तो जब भी पार्टनर्स को देना होता है तो पार्टनर्स क्या होते हैं, क्रेडिट होते हैं। और जब भी पार्टनर्स से हमें लेना होता है, हमने उन्हें ज़्यादा दे दिया, वापस लेना है, तो हमें पार्टनर्स को डेबिट करना होता है। यहाँ पर इस केस में हमने उन्हें कम दिया है और अब हमें उन्हें और देना है, तो हम पार्टनर को क्या करेंगे, पहली चीज़ क्रेडिट करेंगे। तो हमारा आंसर जो भी होगा वो क्या होगा, क्रेडिट में होगा। अब कितना परसेंट कम दिया, तो अगर आप इसका डिफरेंस देखोगे तो सिर्फ टू परसेंट। ए का निकालना है तो साठ हज़ार का टू परसेंट निकाल लो आप इजीली, बारह सौ रुपये क्रेडिट करेंगे ए को। और अगर बी का निकालना होता तो सोलह सौ रुपये क्रेडिट करते बी को। तो आपको सबसे पहले अपना कंसेप्ट ये दूर करना है, मतलब कंसेप्ट ये क्लियर करना है कि पार्टनर को अगर हमने देना है एज अ फर्म, फर्म ने उन्हें कम दिया, अभी और देना है तो पार्टनर्स क्रेडिट होंगे। अगर फर्म ने पार्टनर्स को ज़्यादा दे दिया गलती से और उनसे लेना है तो पार्टनर्स को डेबिट करना है। तो इस कंसेप्ट को क्लियर रखना है, ठीक है। अब इसी से रिलेटेड गाइस एक क्वेश्चन आता है जिसमें इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग होता है। तो गाइस अब जो हम कंसेप्ट करेंगे वो करेंगे इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स का। ये एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है जो कि काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को कंफ्यूजिंग लगता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा आसान है। तो इसे समझते हैं गाइस। अगर ऐसा हो कि भाई इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग हमने चार्ज करनी थी, लेट सपोज ए की ड्राइंग है एट थाउजेंड और बी की है सिक्स थाउजेंड ए की है और बी की है एट थाउजेंड, ठीक है। अब अगर ऐसा हो कि हमने इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग जो थी वो चार्ज कर दी पार्टनर से at the rate of six percent, ठीक है, यानी कि उनको डेबिट किया सिक्स परसेंट से, जबकि जो करेक्ट थी वो थी फोर परसेंट। हमें उन्हें डेबिट करना था, चाहिए था चार परसेंट से, लेकिन हमने दो परसेंट से उन्हें ज़्यादा डेबिट कर दिया, तो इस केस में क्या करेंगे, पार्टनर्स क्रेडिट हो जाएंगे कितने परसेंट से, टू परसेंट से। और अगर यही चीज़ गाइस अपोजिट होती, यानी कि आपने गलती करी होती फोर परसेंट की और हमें उन्हें चार्ज करना था सिक्स परसेंट, क्या हुआ, आपने चार्ज किया, चार्ज जो किया वो किया फोर परसेंट, जबकि जो करेक्ट था वो था सिक्स परसेंट, यानी कि आपने सिर्फ चार परसेंट पार्टनर से लिया जबकि आपको छः परसेंट लेना था, तो अभी आप दो परसेंट और लोगे तो उस केस में हम पार्टनर्स को डेबिट करेंगे। तो आपको सिर्फ एक चीज़ समझनी है फर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से कि अगर हमने पार्टनर को देना है तो हम उसको क्रेडिट करते हैं, यानी कि हमने उसको पैसे लौटाने हैं, हमने उससे ज़्यादा ले लिए तो उसे देना है तो उसे क्रेडिट करते हैं। लेकिन जब हमने उसे, हमें उससे लेना होता है, वापस लेना होता है, तो हम उसे डेबिट करते हैं, ठीक है। तो ये कंसेप्ट आपको याद रखना है, चाहे वो ड्राइंग के कंसेप्ट में हो, चाहे वो कैपिटल के कंसेप्ट में हो, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल अलाउ के या इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग चार्ज के, दोनों में सेम ही रहेगा। पार्टनर्स को जब भी फर्म पैसा देगी तो पार्टनर्स क्रेडिट होते हैं, पार्टनर से जब भी हम पैसा लेंगे तो पार्टनर्स डेबिट होते हैं। तो आई होप गाइज आपको ये टॉपिक समझ आया होगा, और कोई भी क्वेरी है गाइज तो आप इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं या फिर youtube पर कमेंट के थ्रू। Thank you.